हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने आए, आज मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ ordinal numbers. Okay, ordinal numbers का यूज़ क्या होता है वो मैं आपको ये वर्कशीट के थ्रू explain करूँगी, जिससे आपको बहुत इजी रहेगा कि आप बच्चों को बता सकते हैं कि ordinal number क्या हो सकते हैं और प्रैक्टिस करवा सकते हैं। ओके, ordinal number का यूज़ हम किस लिए करते हैं? क्लास बताने के लिए। अगर किसी ने बच्चे से पूछा कि आप किस क्लास में पढ़ते हैं, किस क्लास में स्टडी करते हैं, तो वो बच्चा क्या बोलेगा? ये नहीं बोलेगा कि वन में, वो क्या बोलेगा? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। इस जो ये वर्ड यूज़ होते हैं उनको क्या बोलते हैं? Ordinal numbers. तो ये बच्चों को हमें explain करना है और उन्हें प्रैक्टिस करवानी है ordinal numbers की, क्योंकि मैथ ऐसा सब्जेक्ट है हम उसको लर्न नहीं करवा सकते हैं। उसको हम जितना प्रैक्टिस करवाएंगे ही उतना ही बच्चों को वो क्लियर होगा। ठीक है, तो मैं ये बहुत बुक सर्च की है मैंने और इसमें बहुत अच्छी प्रैक्टिस शीट्स हैं जो मैं आपको शो कर रही हूँ, जिससे आपको बहुत ईजी रहेगा बच्चों को ordinal number explain करने में। ठीक है, सो let's start. क्या है ये topic? Ordinal number. Write the correct number on each banner. ठीक है, ये देखिए बैनर बने हुए हैं, तो इसमें हमें क्या करना है? Ordinal numbers राइट करने हैं। ओके, तो ये फर्स्ट क्या है? Tenth, T E N T H, tenth. अब टेंथ हमें कैसे लिखना है ये बच्चों को बताना है। ठीक है, टेंथ बच्चे को मालूम है, टेन डिजिट बच्चों को पहले से ही आता है। ठीक है, फिर टी और एच लगाना है, टेंथ। नाइन्थ, नाइन भी डिजिट बच्चों को क्लियर है पहले से ही, क्योंकि उनको काउंटिंग आती है। टी एच, टेंथ। एट्थ, आप पहले बच्चों को एक बार explain कीजिए, फिर उनको प्रैक्टिस शीट बना के दीजिए। ठीक है, प्रैक्टिस शीट जितना आप बना के देंगे और जितनी प्रैक्टिस कराएंगे, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए मैथ में, आप जितनी प्रैक्टिस कराएंगे उतना बच्चे को बिल्कुल क्लियर होगा कि ordinal numbers क्या होते हैं। सिक्स्थ, टी एच, उनको प्रॉपर बताइए कि टी एच लगाना है। सिक्स्थ क्या आ रहा है? टी एच आ रहा है। फिफ्थ, ठीक है, फाइव बना के टी एच लगाना है। Fifth, fourth, T H, third, अब थर्ड में चेंज होगा, थर्ड आर डी आ रहा है। ठीक है, ये बच्चों को explain करना है, आर डी थर्ड। आप जितना बच्चे प्रैक्टिस करेंगे उतना बच्चे को ये टॉपिक क्लियर होगा, तो आपको बार बार उनको रिटर्न में ये प्रैक्टिस करवानी है। सेकंड एन डी, सेकंड में क्या आएगा? टू और N D, second. First one, S T first. ठीक है, आप इसी तरीके से पिक्चर के थ्रू बच्चों को बहुत अच्छे से explain कर सकते हैं, क्योंकि पिक्चर बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करती है।
अब ये सेकंड वर्कशीट है, ठीक है। टॉपिक क्या है? Circle the correct picture in each row, ठीक है। मैंने देखिए वन एग्जाम्पल करके बताया है, क्या है ये? फिफ्थ, ठीक है। हमने पहले बच्चों को ordinal numbers लर्न करवा दिए पिक्चर के थ्रू, बैनर बनाकर। अभी हमने कुछ पिक्चर्स उनके लिए हमें मेंटेन करनी है, ठीक है। हमने कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए हैं क्योंकि पिक्चर के थ्रू बच्चों को क्लियर करना बहुत ईजी रहता है। फिफ्थ हमने लर्न करवा रखा है फिफ्थ, ठीक है, कि फिफ्थ क्या होता है। अब उनको सर्कल करना है तो आप काउंट करवाइए, one two three four five, मतलब फिफ्थ किस पे आया है? फाइव फ्लावर पे, तो हमें उसको उनको बताइए कि सर्कल करना है, ठीक है। नाइन्थ काउंटिंग उनको आती है पहले से, आप काउंट करवाइए, one two three four five six seven eight nine, तो नाइन पे हमें ऐसे सर्कल करना है, ठीक है। Second, second one two, second, okay. Six, one two three four five six, ऐसे बच्चों को काउंट करके आप पूरा पिक्चर्स बना के दीजिए और उनको काउंट करके सर्कल करने के लिए दीजिए। इससे आपको भी पता पड़ जाएगा बच्चों को ये टॉपिक क्लियर हुआ है या नहीं, और बच्चे बहुत इजी वे में इसको सीख भी जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ordinal number का ऑर्डर, कि हमें ये देखिए पिक्चर्स हमने बनाए हैं, अब हमने इसमें ऑर्डर में लिया है first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ninth, tenth. Ten balloon है, हमने उनके ऑर्डर्स लिखे हैं, ठीक है। ये हमने पहले लर्न करवाया, बच्चों को लर्न करवाया है, पहले लर्न करवाना है और आपको स्पेलिंग उनको लिखवा के देखनी है। जब वो लर्न कर लेंगे उसके बाद फिर आपको इस तरीके से वर्कशीट रेडी करके देनी है प्रैक्टिस के लिए, ओके। अब ऑर्डर नेम, ये तो ऑर्डर हो गए, उनके numbers हो गए, अब उनकी स्पेलिंग्स लिखनी है। फर्स्ट की spelling F I R S T first, second S E C O N D second, third T H I R D third, ठीक है। ये तीन स्पेलिंग है जो हमें ज़्यादा लर्न करवानी है क्योंकि ये न्यू है, but fourth, fifth, six, seventh, eighth, nine, tenth ये ऑलरेडी बच्चों को लर्न है, केवल हमें उन्हें बताना है कि इनके पीछे टी एच लगेगा, ओके। ये पहले लर्न करवाना है और बच्चों से आपको सुनना भी है और लिखवा कर भी देखना है। जब बच्चे ये बिल्कुल प्रॉपर करने लगेंगे उसके बाद आपको ये वर्कशीट रेडी करके देनी है। तो हमें ऑर्डर मालूम पड़ गया फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, हमें ऑर्डर नेम मालूम पड़ गई, स्पेलिंग्स, ओके। अब देखिए उससे रिलेटेड इसमें कितनी अच्छी वर्कशीट दी है, write the order of the object, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट्स हैं, अब हमें क्या करना है, इनमें इनके ऑर्डर लिखने हैं। कितनी ब-, कितने बर्ड्स हैं, one two three four five six seven eight nine, nine है। अब हमें इनमें क्या नोट डाउन करना है, ऑर्डर। आप बच्चों को explain कीजिए ऑर्डर, ऑर्डर क्या है ये, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ओके। तो इसमें क्या लिखना है, फर्स्ट पे एफ एस टी, First F F I R S T first की स्पेलिंग होती है और फर्स्ट डिजिट में कैसे लिखते हैं, ऑर्डर में कैसे लिखते हैं, one N S T. Okay, second two N D. आप बच्चों को पहले बताइए कि ये देखिए second, third, R D third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth and ninth. इसमें हमें नाइन बर्ड्स दिए तो हमें नाइन तक लिखना है, टेन नहीं दिए हैं इसलिए टेन नहीं लिखना है। अब एप्पल, ऐसे उनको एप्पल का दीजिए, आप ऐसे डिफरेंट पिक्चर्स दे सकते हैं। इसमें एप्पल है one two three four five six seven, seven apple है, तो हमें यहाँ पे ऑर्डर कितने लिखने हैं, सेवन तक। ठीक है, तो ये बच्चों को आप खुद करने के लिए दीजिए तो वो आपको करके दिखाएगा। अब लास्ट टॉपिक क्या है, write the order name of the object. Order name, अब देखिए ये क्या है, ऑर्डर नेम। ये ऑर्डर थे ऊपर जो हमने इसमें फिल किए हैं, अब ऑर्डर नेम है वो हमें इसमें फिल करना है। ठीक है, कितने पॉट हैं, one two three fourth, fourth तक पॉट हैं। ठीक है, फर्स्ट की स्पेलिंग क्या है, हमने पहले लर्न करवाई है बच्चों को, F I R S T first. Okay, F I R S T first. Second, S E C O N D second. Third, T H I R D third. Okay, and last one fourth, fourth. ठीक है, F O U R T H fourth. ये देखिए पूरी वर्कशीट, मैंने जो भी वर्कशीट थी वो मैंने पूरी एक्सप्लेन कर दी है आपको। आप इसी की वर्कशीट से रिलेटेड आप और डिफरेंट पिक्चर्स बना सकते हैं। ठीक है, जो इसमें पिक्चर्स हैं आप उससे और डिफरेंट पिक्चर्स बनाइए और उनको वर्कशीट रेडी करके दीजिए और उनको करवा के देखिए। आप जितनी प्रैक्टिस करवाएंगे उतना ही बच्चों को ये टॉपिक क्लियर होगा। ठीक है, अगर आपको मेरे इस वीडियो से कुछ भी हेल्प मिली हो बच्चों को सिखाने में या, अ, आइडेंटिफिकेशन कराने में, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.